Assalamu alaikum welcome to student tube आज के इस लेक्चर में चेप्टर फाइफ आइकॉम पार्ट वन बिजनेस मैद बुखर शाहिद जमाल की चेप्टर है लीनियर एंड क्वालिटिक एक्विशन सो कुश्य नमबर है 5.37 तो यहाँ पर हमने LCM लेना है 6 और 3 का 6 आया ठीक है अब 6 बंजा 6 6 बंजा 6 कैंसल तो यहाँ पर आजाएगा 2x ब्लस 17 ठीक है और यहाँ पर 3 बंजा 3 3 2 बंजा 6 तो यहाँ पर होगा 2 4x-2 और दर्मयान में प्लस ठीक है और is equal to 7x-3 upon 2 इसी तरहां स है अब यहाँ पर multiplication करेंगे so 2 4s are 8x-2 2s are 4 plus 2x plus 17 upon 6 और equal में 7x-3 upon 2 इसी तरहां से अब 8x है 2x है तो होगा 10x और प्लस और 17 है प्लस का और माइनस का 4 तो यह हो जाएंगे 13 plus का 13 upon 6 is equal to 7x-3 upon 2 simple cross multiplication होगी यह आएगा 10 के साथ x ठीक है so 2 multiply हो जाएगा 10x plus 13 से is equal to 6 multiply हो जाएगा 7x-3 से so 2 10s are 20x plus 26 is equal to 6 7s are 42x minus 18 ठीक है so 20x minus 42x is equal to minus 18 और plus का 26 मागया minus का 26 ठीक है so यहाँ पर दोनों को minus किया so हो गए 22x is equal to यहाँ पर यह हो गए minus minus प्लस और minus का 44 so x is equal to यह भी minus का है तो minus minus cancel हो जाएगा 44 upon 22 so 2 1s are 2, 2 1s are 2, 2 2s are 4, 2 2s are 4, 11 1s are 11, 11 2s are 22 so x is equal to 2 ठीक है अब है 5.38 इसमें भी हमने LCM लेना है so यहाँ पर 12 है 2 है LCM आ जाएगा 12 फिर यहाँ पर multiplication होगी so 12 1s are 12, 12 1s are 12 cancel हो जाएगा यहाँ पर आ जाएगा x minus 8 ठीक है ब्रेकेट में क्योंकि बाहर minus है फिर यहाँ पर 2 है that means 2 1s are 2, 2 6 are 12 so 6 होगा x minus 3 से multiply ठीक है so यहाँ पर यह हो गया 6x minus 6 3 is 18 minus x और minus minus plus 8 अपन में आ गया 12 यहाँ पर सेम LCM ही होगा 12 and 4 है तो 12 हो गया यहाँ पर और यहाँ पर यह हो गया फोर वंजा पर 3 is 12 तो 3 जा और x minus 3 फिर minus अब है 5 अपन 12 तो यहाँ पर 12 12 से cancel 5 तो यहाँ पर यह हो गए 5 minus 3 x minus minus plus 3 फिर जा 9 अपन 12 ठीक है अब 6 x और minus x तो यह हो गए 5 x और minus 18 है plus का 8 है तो minus हो जाएंगे तो हो जाएंगे 10 अपन 12 is equal to अब यहाँ पर 5 minus 3 x है और plus का 9 है तो 9 और 5 14 minus 3 x upon 12 अब देखें denominator जो है वो सेम हो गए है तो यह हट जाएंगे और हमाएं पास आ जाएगा 5 x minus 10 is equal to 14 minus 3 x ठीक है वेरियेबल एक तरफ आ गए 5 x minus तो यह प्लस का 3 x हो गया 5 x is equal to 14 minus है तो प्लस का 10 तो यह होगा 8 x is equal to दोनों को प्लस किया तो होगा 24 so x is equal to 24 upon 8 8 वंजा 8 8 3s are 24 so x is equal to 3 answer तो यह थी दो आपको अच्छे समझ आ गए होंगे मजीर अक्सराइजिस के लिए चैनल को कर दें subscribe और साथ यह अपने classmate and friends से शेयर भी जरूर करें और विजित आर वेबसाइट www.studenttube.info Allah Hafiz